नमस्कार दोस्तों स्क्रीन पर एक कटा फटा पन्ना आपको दिख रहा है उपर अशोक स्तंब है लिखा हुआ चीफ निस्टर मनीपूर तारीख 30 जून 2023 और इमफाल जो मनीपूर के राजदानी है इससे लग रहा है किय दो अपर मनीपूर के मुख्यमंत्री का लेटर हिड है अब लिखने क्या लिखा है और कैसे ल लेटर हीी ऐसे फटा और फार कर फिर एक साथ एसे करकर इसको तोसल मीडिया पर वायरल किया गया बड़ा दिल्चस्प है भारती है राजनितिक इतिहास में बहुत से मुख्यमंत्रियों के मंत्रियों के प्रधान मंत्रियों के इस्तीफे हुए है कई बार इस्तीफों के नाम पर नाटक हुआ है कई बार इस्तीफा दे कर वापस लिया गया कई बार इस्तिफा देने का माहौल बनाकर इस्तिफा नहीं दिया गया कई बार इस्तिफा लेकर किसी को चलता किया गया सब कुछ हुआ है लेकिन आज जो मनिपूर में हुआ है यह अभूत पूर्व नाटक है नोटंकी है और पाखंड है ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ गौर से सुनिये और यह आपको पता होगा कि राहूल गांधी दो दिनों से मनिपूर में है और जब राहूल गांधी मनिपूर में शिवीरों में पीडितों से पलाएम कर चुके उन परिवारों से मिल रहे हैं तो कैसे बीजेपी में खलवली बची है और उस खलवली का एक नोटंकी के शकल में, नाटक के शकल में ये दिखता है कि मनीपूर के मुख्यमंद्री इस्तिफा देने के लिए निकलते हैं इस्तिफा देने की ख़बर चैनलों पर चलने लगती है कि आज मनिपूर के चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंग दे सकते हैं इस्तीफा और उसके बाद अचानक इस्तीफा नामा या इस्तीफे का ये पन्ना कटे फटे शकल में इस तरह से कोलाज बना कर फिर से सामने आता है बड़ी बारी किसे किसी ने इस इस्तीफे को फटे हुए इस्तीफे को चिपका कर वाइरल किया पीछे कागज भी दिखा है क्या है काहनी सुनिए और नाटक को समझे तो दरसल मनिपूर के मुख्यमंत्री एन विरेन सिंग की तरफ से ये इस्तीफा लिखा गया मनिपूर की राज Dipal Unsuyya Uike वर्नर को इस्तीफा दिया जाता है लेकिन इस्तीफा देने जो नाटक किया गया वह बहुत आहम है पहले तो इस्तीफा में जो ऐ इस जोल होता है दो लाइन का सबा दो लाइन का ये इस्तीफा लिखा हुआ है जिसमें लिखा हुआ है I hear my submit my resignation as Chief Minister of Manipur I thank you for your cooperation and guidance during the past few months with kind regards और यहां मुख्यमंत्री जी का दस्त करते हैं इसकी एक भूमी का तैयार की गई थी एक पटकता लिखी गई थी एक स्क्रिप्ट तैयार किया गया था कि इस्तीफा देने का नाटक करो इस्तीफे की खबर चैनलों पर चलवाओ ऐसा लगे कि मुख्यमंत्री कितने चिंती थे राज में बिगड़े हालात को देखकर नैतिक जिमेदारी मुख्यमंत्री लेने वाले हैं ऐसा माहावल बनाओ अपने कारिकरताओं की भीड को मुख्यमंत्री आवास के बाहर पहुचने के लिए बोलो तैशुदा ढंग से सैक्रो कारिकरता जब पहुच जाएं उसके बाद कोई बाहर निकले और क्या करें वो देखें और ये फटा हुआ जो इस्तीफा का एक पन्ना है उसको कैसे जोड़ जोड़ कर तस्वीर में तस्वीर बनाकर एक कोलाज बनाकर वाइरल किया गया दिल्चस्प है तो इसलिए अगली स्लाइट और उसके बाद राहुल गांधी के जाने का या सर है या क्या है वो भी समझे अब देखे अगला यह वीडियो है इसी वीडियो में आपको देखेगा कि वो इस्तीफा जो अभी फटा हुआ दिखा जो एक पन्ना यह जैसे जैसे यह प्रिंट आउट है उसी का प्रिंट आउट लिया है मैंने तो यह वीडियो में क्या दिखता है देखे गौर से और अब ये मुख्यमंत्री निवास के बार ये भाई साव है अब जो भी है इनकी आइडेंटिटी मैं नहीं जानता हो जो मरीपूर के लोग है कॉमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में जरूर लिखें जिससे पता चल जाए कौन है ये मुख्यमंत्री आवास के बाहर है आवास के बाहर बहुत सारे कारेकर्टाओं की भीड है कहा जा रहा है कि कारेकर्टा वहां पहुँच गए महला है पहुच गई जब लगा कि मुख्यमंत्री जीने जिम्यदारी दियोगी इन्होंने इस महला को साउपा जो यहां ये महला के हात में दिखा दिया इस महला ने इस इस्तीभे को ऐसे फार दिया ये मेरे पास इस ㅋㅋ ने हाइब ईस MARY जाख में और इन भाई दिया गया सोच समझ कर उसके बाद उसी को फिर चिपकाया गया एक कागज पर बिचाया गया जैसे होता है आप इसको ऐसे करके फिर सेट कर सकते कई बार होता है घर में कोई जरूरी कागज फट जाता है गलती से तो लोग फिर उसको जोड़कर पढ़ते हैं क्या है ऐसे यह ऐसी घटना है या ऐसा नाटक है जो कोई भी आदमी जिसको आंक कान नाक धमाग अंशिक तौर पड़ी हो वो समझ जाएगा कि यह नाटक था मुख्यमंत्री को ऐसे इस्तीफे के पहले लोग पहुंच जाएं बाहर को आदमी किसी महला के हाथ में दे दे जो इस वीडियो व्हार कर रहा कर रहा एक्षण रिप्टे आपकी अगो पता चले और यह फटा हुआए इस्तीफा जो है यह ऑजसाब देखिए कितना कितना अराम्से देखिये भाई-ई-साब ने अपने हाथ में ले लिया अब यह भाई-साब यह लेकर डयूटी पर लग गये कि वाइरि आया कारेकरताओं की जमेदारी सब कुछ तेह होगी कारेकरता ने एक महला कारेकरता ने फाड़ा एक दूसरे सहाब जिनको नहीं पाचान रहा उन्होंने लिया ऊथ में लिया और उसके बाद सब कुछ आगे किया और लगा कि ये तो इस्तिफा देने को तियार थे लेकिन जंग्चर I wish to clarify that I will not be resigning from the post of the chief minister मतलब इस crucial जंग्चर पर मैं बताना चाहता हूं कि मैं मुख्यमंत्री के पद से रिजाइन नहीं करूगा तो पहले ती बात पहली बात यह है कि मुख्यमंत्री के पद से रिजाइन करने की पड़कत था क्या थी क्या वज़ा थी क्या दिली से कहा गया क्या आपको लगता है कि मनिपूर के मुख्यमंत्री एन विरेन सिंग अपनी तरफ से बिना अमिश्याह और मोदी के एप्रूवल के रजामंदी के कोई इस्तीफा नामा लिख सकते हैं और इस्तीफा नामा लिखकर या इस्तीफा लिखकर उसके बाहर निकल सकते हैं और कार्यकरता फार दे उनका इस्तीफा और आता है कि यह मुम्किन ही नहीं है कि बिना दिल्ली के आदेश के मुख्यमंत्री बीजेपी का इस्तिफा नहीं देगा जब तक दिल्ली से मांगाना जाए और अगर इस्तिफा फट भी जाए तो अगर दिल्ली चाहेगी तो इस्तिफा फिर देगा और इस्तिफा देने के ऐसा करने की जरूत क्या थी जा ही रही है नाटक था लेकिन इस नाटक के बाद और इस नाटक की वज़ा क्या है क्या हो रहा है मनीपूर में मनीपूर में 56 या 57 दिन हो गए जब वहां जो हिंसा हो रही है उस हिंसा की वज़ा से 135 लोग मारे जा चुके हैं 50 से 60,000 लोग शिव होना यह चाहिए था कि प्रधान मंतरी मोधी को अमेरिका एजिप्ट जाने से पहले भी प्रधान मंतरी को जाना चाहिए था जखमों पर मरहम लगाना चाहिए था लोगों से संबाद करना चाहिए था मनिपूर के इस्थिती को समझना चाहिए था स्थानी अस्तर पर अधिकारियों के साथ था शिविरों में जाना चाहिए था प्रधान मंत्री तो गए नहीं कहां जा रहे काल प्रधान मंतरी इसी वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ आज कहां गए थे आप जानते हैं फिर भी आगे बताओंगा गए कौन राहूल गांधी है और जब राहूल गांधी ने एलान किया कि वो 1939 को मनिपूर जाएंगे तो राहूल गांधी को रोकने की कोशिश हैं पहले हुई पहले दिल्ली से ही बीजेपी के बहुत सारे लोग यहां तक के आसम के मुख्यमंतरी तक ने कहा दिया राहूल गांधी नाटक करने आ रहे आने की जरूत नहीं है और राहुल गांधी वहाँ मीडिया एटेंशन के लिए आ रहे है। मोदी ने मनिपूर के हलात का जाजा अमिश शाह से लिया औख पर्धान मंत्री मोदी मनिपूर के की हलत पर चिंति यह ख़ब्रें हैड लाइन मैंनेज हों लेकिन उसके बाद प्रधान मंत्री तो जब राहूल गए जो तस्वीरें वहां से आई है मनिपूर में शिवीरों में गए राहुल गांदी लोगों से मिल रहे हैं बच्चों से मिल आप देखिए सब के चेहरे देखिए मतलब यह सोच कर कि जो लोग अपने परिवार घर को छोड़ कर बहुतों के घर जलाए और फुके भी गया होगे और बहुतों ने अपने परिजन और रिष्टधारों को घमाए भी अगर 135 लोगों की मौत हुए है तो जो लोग शिवीरों में रह रहे हैं अनिशित्ता है कब घर में लोटेंगे क्योंकि हिंसक माहौल है कल भी दो लोगों की मौत हुए गोली बारी में इस्थितियां सुधरने के दिशा में अब तक ऐसी इस्थिति नहीं कही जा सकती है कि सब कुस थम गया है पुलिस और सुरक्षाबल और सेना को स्थानिये लोग या जो दो जन जा आतिया समुहों में ठकराओ है उसके बज़े से पुलिस और सेना को काम करना मुश्किल हो अभी तीन दिन पहले या चार दिन पहले बारा उगरबादियों को सेना के कबजे से स्थानिये महलाओं की भीर ने छोडा लिया जिसमें को क्या ऐसा उगरबादी आतंकी भी था जो सब्सक्राइब के चेहरे पर दर्द है तकलीफ है तरास्ति है यह चेहरे देखे यह मनिपूर की वह महलाएं हैं लड़कियां बच्चियां है बेटियां है जो शिविरों में और ऐसे ही लोगों से राहूल गांधी मिल रहे है संबाद कर रहे हैं वो कहते हैं मुहबबत की दुकान और वो कहते हैं कि मैं लोगों से बात करना चाहता हूं मनिपूर के लोगों के जख्मों पर मरहम लगाना चाहता हूं मैं भायचारा का संदेश देना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि मनिपूर में अमंचेन कायम हो इसमें क्या दिक्कत है कि बीजेपी को इतनी बेचैन हुग गई कि राहुल गांधी पर ना सिर्फ हमले हुए बलकि राहुल गांधी जब आज मनीपूर के की राजपाल अनुसिया वीके से मिले वो तस्मीरें भी आई और सिविच खबर आई कि मनीपूर के मुख्य प्लंतरी ने इस्तीफा देने का फैसला किया और इस्तीफा देने जा रहें जिसका नाठक आपने देखा ये सारी तस्मीरे मनिपूर की है कल और आज की जब रहुल गांधी शिविरों में जाकर लोगों से मिल रहे हैं बच्चों से अब देखिए इस बच्ची का विलचेयर गो बैक स्कूल ये छोटे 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 बच्चे जो रहत शिविरों में रहत शिविर किसी सरकारी इमारत में है स्कूल में है जा भी वहां राहुल गांधी जा रहा है ये किसको जाना चाहिए था और जिसको जाना चाहिए था वो कहां जा रहा है कहां कहां जा रहा है यह लावर कई वार विपक्ष के नेता पर हमला करने के बहाने कई ऐसे घोशित अगोशित प्रवक्ता आकर जिसमें एंकर भी हां में हां मिलाता है राहुल के पती हमलावर और एक माहल कल ये भी बनाया गया कि मनीपूर में स्थितियां सुधर रही है हालात सुधर रहे हैं शांत प्रधान मंत्री मोधी कैमरों के लिए कल भी कहा थे आज भी कहा है इजिप्ट से लेकर अमेरिका में क्या क्या और कल कहा होंगे वो बताएंगे हम आपको बरत तो यह राहूल गांधी है और राहूल गांधी का यह बयान अभी उनके ट्वीटर हैंडल पर मैंने दीखा जिसम लोगों से अपील है कि हमें शांती की और चलने की जरूत है और क्या कहा है राहूल गांधी ने सुनिए आखिर में हिंदी में शुरू में अंग्रेजी में सुनिए कि राहूल गांधी ने क्या कहा और पिर आगे कि प्रधान मंत्री कल कहा जाने वाले हैं और जहां जाने व आपने तस्वीरों में देखा और शायद थोड़ा बहुत जान भी रहोगे तो जहां प्रदान मंत्री को जाना चाहिए था वहां नहीं जाकर कहां जा रहे अभी तुरंत इसके बाद पहले रहुल गानी को सब्सक्राइब अजा में रहे कि बाद़ वित्सक्राइब बहुत ख़ां मनित्सक्रा वहां परने झाल इसके जदू आफर भी यूवर कर अबनेपूर इस वहां प्रदान गास्ष्वर को जा थेस बादो कर हां पर फो चल्ताइब प्रदों में रहे आप्वיख कमया उन点ो, निभीसvention अवें baruुआ कर द्यादनीे, सिर्फिस क robić में कIES क्या स्क्रोंब normale कि वेूर्म सकतित उन से इंट network को कि जिल एकटादा की। and everybody should now talk about peace and start moving towards peace. I am here to help in any way I can to bring peace to the stage. I love all the people of Manipur. Manipur को शान्ती की जरुरते हिंसा से एक कुछ नही होने वाला है. मैं यहाँ हाजिर हूँ, जो भी मैं कर सकता हूँ, जो भी मदद मैं कर सकता हूँ, जो भी मदद मैं कर सकता हूँ. जो भी मदद मैं राजनिती के नहीं करने के बारे में इसे लखाता हूँ, कि यहाँ जल्दी से जल्दी साहती है. अब उनसे कुछ सवाल पुछा गया, पूरी तरह क्लारिटी नहीं है, लेकिन ट्वीटर पर किसी नहीं कहा, शाद मोदी के, पीएम मोदी के नहीं आने के बारे में सवाल पुछा गया, जिस पर उन्होंने कहा, कि मैं राजनिती करने नहीं आँ हूँ. चाहते तो राजनिती के बयान दे सकते थे, जब हर रोज बीजेपी के नेता राहूल गांधी के खिलाब दे रहा है, लेकिन राहूल गांधी ने वहाँ भी संजीत्गी दिखाई और कहा, मैं राजनिती करने नहीं आँ हूँ. अब इस वीडियो को देखकर, इस तस्वीर को देखकर, आपने से कितने लोगों को लग रहा है कि राहूल गांधी ने मनिपूर जाकर कोई गुनाह किया, आपने से कितने लोगों को लग रहा है राहूल गांधी को मनिपूर नहीं जाना चाहिए, उन तस्वीरों को देखक कि इनके जखमों पर मरहम नहीं लगाया जाना चाहिए इनसे मिलना नहीं चाहिए इनसे समबाद नहीं करना चाहिए इनके भीतर जो चल रहा है वो समझने की कोशिश नहीं करनी चाहिए इन्हें होसला और भरोसा नहीं देना चाहिए कि एक दिन स्थिती सुधरेगी आप अपने घर जाएंगे हम आपके साथ हैं मनिपूर देश के राजधानी से सेक्रो किलोमेटर दूर पुर्वत्तर का वो इलाका जहां ऐसे भी दिल्ली और देश के इस हिस्से के लोग ऐसे भी मनिपूर को उस कोने में मानते हैं जो उनके लिए बहुत माइने नहीं रहते हैं ये तकलीफ पुर्वत्तर के लोगों को ऐसे भी होती है कि देश की राजधानी की नजर से वो बहुत दूर है सेक्रो मिल दूर और चैलों की नजर से तो ऐसे भी खबरों के केंदर में कभी मनिपूर या पुर्वत्तर के छोटे राज होते भी नहीं असम आजकल है क्योंकि वहां हेमंत विश्यो सर्मा है और क्योंकि हेमंत विश्यो सर्मा लगातार नफरती बयान देते हैं कभी ओबामा को लेकर कभी मुसल्मानों को लेकर कभी शारुखान को लेकर और अपने बयानों की बज़े से पुर्वोत्तर के योगी वादितनात बन रहे हैं इसलिए असम की तो बात होती है असम की बात तो ऐसे भी नहीं तो बात होती है हमंत विशुसर्मा के बयानों की और जिस तरह से भड़काऊ राजनिती कर रहे हैं उसकी लेकिन बाकी राज जिसमें एक मनिपूर है और वो मनिपूर जो 56-57 दिनों से सुलग रहा है जहां लोग तकलीफ में है जो घर छोड़ रहे है घरों में आग लगाए गए उनके परिजन मारे गए सब कुछ लूट गया और इस हाल में है और इस पर आपको इतराज बीजेपी वालों को कि राहूल वहां क्यों गए राहूल मीडिया के लिए गए राहूल नाटक करने गए तो फिर प्रधान मंत्री मोदी आज दिल्ली विश्रुद्या ले गए कल कहां जाएंगे और जाना उन्हें चाहिए था उस पर बात कौन करेगा यह विडियो आपने देखा अब नरिन मोदी आज कहां गए पी एम मोदी जाना चाहिए था इनको मनिपूर या नहीं आप खुछ सोचिए गए कहां आज प्रधान मोदी डिल्ली विश्रु विद्या ले गए खुद उन्होंने ट्विट किया है on the way to do program by the Delhi Metro happy to have youngster as may co passengers ठीक है अच्छा है प्रधान मंत्री की पूरी तयारी थी मेट्रो में जाएंगे कई camera man होगा यह नई के लोग होगे जहां जाएंगे सब पूरा managed होगा लोग प्रधान मंत्री से बात करेंगे तस्वीरें आएगी चैनलों पर चलेगी लगातर हसते मुस्कराते संबाद करते प्रधान मंत्री मोदी दिखेंगे और उसके बाद जाकर lecture देंगे दिल्ली विश्रु विश्रु विद्याले में शताबदी वर्ष के मौके पर जो उ मनिपूर 55-56 दिन बात तक मनिपूर उनकी प्राथ्मिक्टा में नहीं होना चाहें ये सवाल पूछा जारा है और ये सवाल इसलीए भी पूछा जारा है कि जब विवखष के नेता के जाने पर आपको इतराज है तो फिर आप जाकर दिखाते हैं आप जाकर वो मरहम लगात इस नहीं हो रही है लेकिन इस्थितियां नहीं सुदर रही है तो जिम्मेदारी किसकी है सवाल लिए अब उसके बाद प्रदान मंत्री मोधी कल कहां जाएंगे खबर पढ़िए पीए मोधी कल आएंगे शहडोल MP में है आदिवासी परिवार के साथ करेंगे भोजन CM शिवराज भी रहेंगे साथ मतलब MP में चुनाओ है पाच मेहने बाद मनीपूर जल रहा है मनीपूर में कुछ चुनाओ नहीं है चुना होता तो मनिपूर माफ़करे PM जाते हैं लेकिन चुनाओ MP में है मनिपूर के लोगों को किसी बोटर के तौर पर प्रधान मंत्री के लिए उनकी अभी अहमियत नहीं है जब होगी तो फिर जाएंगे तो जा रहें कहां और क्या पूरा मेन्यू है और क्या करने जा रहें आदिवासी परिवार्ग साथ भोजन करेंगे वहाँ शिविरों में बैठके भोजन करते तो कोई बात होती जो राहूल गांधी तस्वीरों में दिख रहे हैं शिविरों में बैठे हुए जो लोग शिविर में हैं उनके साथ भोजन करते राहूल गांधी दिखकत यही है कि राहूल गांधी वो कर रहे है जो सरकार को करना चाहिए भारत जोड़ो यात्रा की वज़े से राहूल गांधी की जो छवी सुधरी है या इतनी लंबी यात्रा के बाद राहुल गांदी ने जन्समबाद करके जो एक उनकी जो इमेज खराब की गई थी सालों की मशक्कत के बाद सैक्रों हजारों करोर खर्च करने के बाद उस छवी को राहुल गांदी ने किसी धंग से सुधारने में काम्यावी हासिल की है और मनिपूर गये हैं, मनिपूर जाकर राहुल गांदी किसी धंग से लाइम लाइट में ना आ है इसलिए हमलावर राहूल गांदी हैं लेकिन प्रधान मंत्री कहा जा रहे हैं इस तरह डोल जा रहे हैं बताया अभी ट्वीट किया है कुछ दिर पहले जब मैं वीडियो कर रहा हूँ जिसमें कहा है देश के हमारे आदिवासी भाई बहनों को घर तक योजनाओं का लाप पहुचे इसके लिए हमारी सरकार संकल्प है कल दो पर साड़ी तीन बज़ा आदिवासीों के कल्यान से जोड़े एक महत्पूर मेशन का सुभारम करेंगे अच्छी बात है शुभारम होन से वेबसाइट के हवाले से खबर है पी-एम को परोसा जाएगा आदिवासी भोजन और पी-एम के लिए भोजन के जो मेन्यू तैयार किये गए हैं उसमें आदिवासी परंपरा के हिजाब से क्या-क्या वेंजन है पूरी लेच्छपी है कोदो कुटकी की खीर जौर और मक जो प्रधान मंत्री खाने वाले है अच्छी बात है आदिवासी की परंपरा है आदिवासी के घर में जा रहे है अच्छी बात है लेकिन मनिपूर को जाएगा और मनिपूर प्रधान मंत्री नहीं जाएगा और विपक्ष का नेता जाएगा तो उससे किसी को मिर्ची क्यों लगनी चाहिए और किसकी जिम्मेदारी है और कब जाएंगे ये सवाल पूछेगा कोई मीडिया के भूमी का क्या है ऐसे वक्त में जब मनिपूर में हालात कंट्रोल में नहीं आ रहा है कौन पूछ रहा है समगा किस से आप हैं तो थोड़ी देर के लिए उसको किनारे हटके एक देश के नागरी के तोर पे सोचिएगा कि मनिपूर में जो इस्थितियां है वहां प्रधान मंत्री को जाना चाहिए या नहीं और क्या राहुल गांधी ने जाकर वहां गुना किया तो शायद आपको खुछ जवाब मिलेगा फिलाल इस वीडियो को मैं खत्म करता हूँ फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में उमीद करते हैं दूआ करेंगे कि मनिपूर के हालात सुधरें और जो लोग हजारों लोग रहाश शिविरों में हैं जो बच्चे जो माएं जो बहने जो बज़ुर्ग वो जल्द से जल्द अपने घरों की तरफ लोटें फिलाल इस वीडियो को करते हैं फिर मुलाकात होगी रसकार